नमस्कार, मेरा नाम है रविशंकर और आप देख रहे हैं Bihari news. Patna के एक दियारे को पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित करने की योजना तैयार की गई है। Patna को एक शानदार पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित करने की योजना तैयार की गई है, जहां पर 101 मीटर के प्रतिमा के साथ साथ कई अहम चीज़ों का निर्माण कराया जाएगा, जिसके बाद देश विदेश के पर्यटक Patna आने के लिए उत्सुक हो उठेंगे। वैसे तो Patna में पहले से ही कई पर्यटन केंद्र मौजूद हैं। वैसे तो Patna में पहले से ही कई पर्यटन केंद्र मौजूद हैं, लेकिन जल्द ही इसकी संख्या में बढ़ोतरी होने वाली है। एक बार फिर से Patna देश विदेश के पर्यटकों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने जा रहा है, क्योंकि पवित्र गंगा नदी के तट पर बसा हुआ यह ऐतिहासिक शहर Ganga Dham के रूप में विकसित होने जा रहा है। Patna के सबलपुर दियारे में मां गंगा की भव्य प्रतिमा लगाई जाएगी। इस प्रतिमा की ऊंचाई 101 मीटर होगी। इसके साथ ही दो मंदिरों का निर्माण भी किया जाएगा। Patna और सोनपुर के बीच एक टापू के रूप में मौजूद सबलपुर दियारे को पर्यटन क्षेत्र के रूप में विकसित करने की योजना का डीपीआर आईडीपीटीएस बना रही है। यह डीपीआर जून महीने में राज्य सरकार को सौंपी जाएगी, जिसके बाद इसको लेकर पर्यटन विभाग, कला संस्कृति एवं युवा विभाग, जल संसाधन विभाग, परिवहन विभाग के साथ साथ अन्य विभागों के अधिकारियों की मौजूदगी में एक बैठक आयोजित की जाएगी। इस बैठक में Ganga Dham को एक सोसाइटी के रूप में डेवलप करने की योजना पर विचार किया जाएगा। Ganga Dham परियोजना के तहत Patna में Ganga river aquarium, Ganga museum, Ganga religion convention centre और स्टेडियम का निर्माण किया जाएगा। Ganga Dham project में पर्यटकों की सुविधा का खास ख्याल रखा जाएगा ताकि दुनिया भर के पर्यटक Patna के Ganga Dham के प्रति आकर्षित हो सके। पहले फेज के दौरान Ganga Dham project के तहत होने वाला निर्माण कार्य 40 एकड़ में होगा, जबकि दूसरे फेज में 108 एकड़ में निर्माण कार्य किया जाएगा। पर्यटक Ganga Dham tourist place तक आसानी से पहुंच सके, इसके लिए बोट की व्यवस्था की जाएगी। वहीं पर्यटकों की सुविधा का ख्याल रखते हुए इस बात का भी ध्यान हमेशा रखा जाएगा कि उन्हें Ganga Dham तक पहुंचने में किसी भी तरह की परेशानी न हो। Ganga Dham तक पहुंचने के लिए उपयोग में लाए जाने वाले बोट की निगरानी पर्यटन विभाग द्वारा की जाएगी। आपको यह बता दें कि Patna में Ganga Pathway के निर्माण कार्य भी अंतिम चरण में है। राजधानी में गंगा के किनारों को Mumbai के Marine Drive के तर्ज पर विकसित किया जा रहा है। वहीं यहां पर पैदल घूमने वालों के लिए भी अलग से व्यवस्था की जा रही है, ताकि यहां आने वाले लोग आसानी से गंगा किनारों का नज़ारा देख सके। इसके साथ ही Ganga Pathway के किनारों पर पैदल चलने वालों के लिए वॉकवे का निर्माण किया जाएगा, ताकि वो गाड़ियों की भीड़ से बच सके और आसानी से यहाँ पर घूम सके। आज की खबर में बस इतना ही। मिलते हैं अगली टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।